सो, आज के लेक्चर में हम heart cycle क्या रहती है और heart sound क्या रहते हैं इसके बारे में देखेंगे।
तो ये जो है ये आपका एओर्टा है, देन ये जो है ये आपकी एसवीसी है, ये जो है आपकी पल्मोनरी है, ये जो पीछे का पार्ट है वो आपका लेफ्ट एट्रियम है।
यहाँ अंदर हमको वॉल दिख रहे हैं, this one is the wall. ये जो है ये ग्रीन कलर की ट्राइकस्पाइड वॉल, ये जो है वे बाइकस्पाइड वॉल, ये पल्मोनरी में है वो पल्मोनरी वॉल, और जो एओर्टा है उसके अंदर यहाँ, यहाँ जो है ये एओर्टिक वॉल, और ये जो बीच का पार्ट है इसको सेप्टम बोलते हैं। बीच का सेंटर पार्ट जो है उसको सिर्फ सेप्टम बोलेंगे, और साइड का जो है वो आपका मायोकार्डियम, पेरिकार्डियम एंड एंडोकार्डियम, सबसे बाहर का अंदर का, ऐसा हमने डिवाइड किया था।
cardiac cycle, जो cardiac cycle है वो एग्जैक्टली क्या रहता है? सो हार्ट जो है वो ब्लड पंपिंग ऑर्गन है। ये जो ऑर्गन है वो पंप हो गया तो ही आप सप्लाई जो है वो मिलने वाला है। हार्ट कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, वो उसकी जगह पे वैसा ही रहा तो उसमें पंपिंग हो जाएगा क्या, ब्लड आपके ऑर्गन्स को मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। सो हार्ट में जो चेम्बर्स रहते हैं, अपर पार्ट को हमने एट्रियम बोला था, this one is the atrium. So time require for the atrial contraction means atrium का जो कॉन्ट्रैक्शन है, राइट और लेफ्ट दोनों भी साइड के जो एट्रियम है उनके लिए टाइम जो रिक्वायर्ड रहता है कॉन्ट्रैक्शन के लिए वो 0.1 सेकंड का रहता है। सो 0.1 second is the atrial systole, उसको क्या बोलते हैं? atrial systole बोलते हैं। तो time require for the ventricular systole, ventricles तो बड़े रहते हैं as compare to the atrium, atrium से बड़े रहते हैं। So time require for the ventricular systole is around 0.3 seconds. इसको जो लगने वाला टाइम जो है वो कितना रहेगा? 0.3 सेकेंड्स का रहेगा। और time require for the complete heart distole, जो हार्ट है उसको पूरे हार्ट को डिस्टॉल होने में मीन्स रिलैक्स होने में लगने वाला जो टाइम हो वो 0.4 सेकेंड्स का रहेगा। तो अभी आपको समझ में आया atrial systole मीन्स क्या रहेगा? एट्रियम का कॉन्ट्रैक्शन रहेगा, एट्रियम छोटे होंगे उसमें। Second is the ventricular systole, उसमें वेंट्रिकल्स छोटे रहेंगे और उसको लगने वाला टाइम जो है वो 0.3 सेकेंड्स का रहेगा। और third one is the complete cardiac distole, ये जो कंप्लीट cardiac distole है वो 0.4 सेकेंड्स का रहेगा और उसमें हार्ट पूरा जो है उसका एट्रियम और वेंट्रिकल दोनों भी क्या हो गए, रिलैक्स होंगे और नेक्स्ट साइकिल के लिए प्रिपेयर हो जाएंगे। उसके जो सेल्स है वो, वो वर्क कर करके थक जाते हैं कंटिन्यूस, आपका हार्ट जो है वो कंटिन्यूस बीट करता है। सो उसके लिए रिलैक्सेशन के लिए थोड़ा सा टाइम जो है वो रिक्वायर रहता है और वो जो 0.4 सेकेंड का है वो रेस्टिंग पीरियड करके उसको बोला जाता है। सो उसे कंप्लीट cardiac distole बोलते हैं। तो अब आपको समझ में आया atrial systole क्या रहेगा और वेंट्रिकुलर सिस्टोल क्या रहेगा और कंप्लीट cardiac distole क्या रहेगा। टोटल हार्ट Contraction and relaxation required time is around 0.8 second. ऐसा ही 0.8 सेकेंड के जो कंप्लीट साइकिल है आपके 1 मिनट में 60 टू 80 साइकिल्स जो है वो आपके कंप्लीट होने चाहिए, तभी आपका जो हार्ट है वो प्रॉपर काम कर रहा है वैसा समझ में आता है। अभी आपका जो हार्ट है वो स्लोली वर्क करता है, कभी-कभी ये जो हार्ट है आपका बहुत स्लोली वर्क करता है, मीन्स उसका कॉन्ट्रैक्शन जो है वो बहुत स्लोली हो जाता है, उसको ब्रैडीकार्डिया ऐसा बोलते हैं। तो कभी-कभी ये जो हार्ट है वो बहुत फास्टली क्या करता है, पंप करता है, तो उसको टैकीकार्डिया ऐसे बोलते हैं। heart sound, सो आपने देखा होगा कि डॉक्टर जो है वो स्टेथोस्कोप जो है वो आपके चेस्ट वॉल पे लगा के हार्ट का साउंड जो है वो चेक करते हैं। वो जो साउंड है वो टू टाइप्स का रहता है, इसको एक को लूप ऐसा बोलते हैं, एल यू बी लूप बोलते हैं, तो दूसरे को डी यू पी डूब बोलते हैं। सो दो टाइप के साउंड जो है वो वहाँ पे वॉल्स प्रेजेंट रहते हैं। हार्ट में क्या रहते हैं, वॉल्स प्रेजेंट रहते हैं। ये जो वॉल्स है, ये जो वाइट कलर की दिख रही है, वो क्लोज और ओपन होते टाइम क्या हो जाता है, उससे एक प्रकार का साउंड क्रिएट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, heart sound बोलते हैं। जो heart sound है वो टू टाइप्स का रहता है, L U B lub slightly louder जो एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में, यहाँ पे ये जो दिख रहे हैं एक राइट साइड और एक लेफ्ट साइड, ये जो है ये एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल है, और ये जो एट्रियोवेंट्रिकल, एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच के वॉल है, ये जब क्लोज होते हैं उसके क्लोजिंग का आवाज़ जो है वो थोड़ा सा लाउडर रहता है, उसको लूप बोलते हैं। तो यहाँ पे ये जो है this one pulmonary के बराबर नीचे, मैंने इसके पहले आपको पार्ट्स दिखाए, तो पल्मोनरी के बराबर नीचे ये जो है ये आपकी पल्मोनरी वॉल प्रेजेंट है। और यहाँ पे this one, ये जो ग्रीन कलर की है ये आपकी एओर्टिक वॉल है। एओर्टा के बराबर नीचे यहाँ पे आपको ग्रीन कलर की दिख रही है, ये आपकी एओर्टिक वॉल है। सो ये aortic and pulmonary valve close होने का जो साउंड आता है उसको डुप ऐसे बोलते हैं, डी यू पी डुप। और ये जो साउंड है वो थोड़ा सा कैसा रहता है, सॉफ्टर रहता है then the loop. Loop से वो सॉफ्टर रहता है, क्योंकि आपने देखा होगा ये जो वॉल्स है वो बड़ी वॉल्स है और उससे जो साउंड क्रिएट होगा वो ऑब्वियसली ज़्यादा रहेगा then the lub. Lub and डूब अभी आपको समझ में आया। Lub means atrioventricular valves close होने की जो आवाज़ है उस, उसको लूप बोलते हैं। तो एओर्टिक वॉल और पल्मोनरी वॉल क्लोज होने की जो आवाज़ है उसको डूब ऐसा बोलते हैं।
यहाँ पे आपको हार्ट का जो सर्कुलेशन है ये दिखाई दे रहा है।
One is the SVC, this one is the IVC, uh, and this one is the right atrium. Then this one is the right ventricle. Then this goes into the
pulmonary artery. Then this pulmonary again enter through a pulmonary vein. Enter in this area, this is the left atrium, and then this left atrium to the left ventricle, and this left ventricle to the aorta, and give supply to all body parts. So now you can easily understand right atrium, right ventricle, then pulmonary artery, then pulmonary vein, then left atrium, left ventricle and the aorta.